एक दिलकश अदाकारा, एक बहुत नामी फिल्मी खानदान की लड़की जिसने कुछ ही बड़ी बड़ी फिल्मों में काम किया। फिल्म इंडस्ट्री का भुलाया जा चुका वह नाम जिनकी बुआ किसी जमाने में भारतीय फिल्म की सबसे टॉप Actress थी और जिनका भाई आज के जमाने में बहुत बड़ा स्टार है। अगर आप इस चेहरे को पहली बार देख रहे हैं तो आपको भी यह मालूम नहीं होगा कि यह अदाकारा मशहूर अभिनेता Sanjay Dutt की बहन है। zaheeda के फिल्मी करियर की बात करेंगे, मगर उससे पहले बात zaheeda के शुरुआती जिंदगी की करते हैं। zaheeda का जन्म हुआ था 9 अक्टूबर 1944 को मुंबई में। zaheeda की दादी भी अपने दौर में एक फिल्म इंडस्ट्री का बहुत बड़ा नाम थी और वह पहली महिला थी जिन्होंने भारतीय फिल्म इंडस्ट्री में बतौर म्यूजिक डायरेक्टर अपने करियर की शुरुआत की थी। हालांकि वह खुद भी एक बहुत अच्छी गायिका थी और फिल्में भी प्रोड्यूस करती थीं। कहते हैं कुछ एक फिल्मों में तो zaheeda की दादी ने एक्टिंग भी की थी और कई दफा वो फिल्मों की कहानियां भी लिखा करती। उनका नाम था जद्दन बाई। जी हां, खूबसूरत और जबरदस्त अदाकारा रही नरगिस दत्त की मां जद्दन बाई, यानी नरगिस दत्त zaheeda की बुआ हुई। zaheeda के पिता अख्तर हुसैन नरगिस के सौतेले भाई थे। जद्दन बाई की तीन शादियां हुई थीं। उनकी तीसरी शादी हुई थी मोहन चंद उत्तम चंद त्यागी उर्फ मोहन बाबू से। मोहन बाबू ने भी जद्दन बाई से शादी करने के लिए इस्लाम धर्म स्वीकार किया था और अपना नाम अब्दुल राशिद रख लिया। इन्हीं मोहन बाबू की बेटी थी नरगिस, यानी नरगिस। zaheeda की बुआ तो हुई लेकिन सगी नहीं, सौतेली बुआ थी। zaheeda के पिता अख्तर हुसैन भी अपने वक्त के नामी फिल्म प्रोड्यूसर हुआ करते थे। उस जमाने में रंग महल नाम के स्टूडियो के मालिक अख्तर हुसैन ही थे, जबकि इनकी मां इकबाल बेगम एक हाउसवाइफ थी। zaheeda के चार भाई और तीन बहनें थीं। छोटी उम्र से ही उन्होंने फिल्मों में काम करने का मन बना लिया था। हालांकि शुरुआत में नरगिस नहीं चाहती थी कि zaheeda फिल्मों में आए। नरगिस को लगता था कि zaheeda कुछ ज्यादा ही इमोशनल है और ऐसे लोगों के लिए फिल्म इंडस्ट्री में जाना एक गलत फैसला साबित हो सकता है। हालांकि नरगिस के इस विचार से zaheeda सहमत नहीं थी, इसलिए उन्होंने साफ कर दिया कि वो फिल्मों में काम करने का अपना ख्वाब जरूर पूरा करेंगी। भतीजी का मजबूत इरादा भांप कर नरगिस ने भी उन्हें फिल्मों से दूर रहने की सलाह देना बंद कर दिया। zaheeda का परिवार फिल्मी था तो घर पर फिल्मी दुनिया से जुड़े लोगों का आना जाना लगा रहता था। यही वजह थी कि जब zaheeda बड़ी हो लगी तो उनके घर आने जाने वाले डायरेक्टर प्रोड्यूसर ने उनके पिता से कहना शुरू कर दिया था कि अब zaheeda को फिल्मों में काम करने की छूट मिलनी चाहिए।
ऐसे ही लोगों में से एक थे गुरुदत्त साहब। गुरुदत्त zaheeda को अपनी फिल्म कनीज में लॉन्च करना चाहते थे। गुरुदत्त तो zaheeda का स्क्रीन टेस्ट लेने की पूरी तैयारी भी कर चुके थे, लेकिन उन दिनों गुरुदत्त की छवि कुछ अच्छी नहीं थी। उनके बारे में कहा जाता था कि वो नई नई लड़कियों को लॉन्च करने की बड़ी बड़ी घोषणाएं करके फिर खामोश बैठ जाते हैं। zaheeda ने गुरुदत्त साहब का ये ऑफर कभी गंभीरता से नहीं लिया। प्रोड्यूसर और डायरेक्टर्स के बार बार कहने पर zaheeda के पिता अख्तर हुसैन ने zaheeda को फोटोशूट के लिए अपने स्टूडियो बुलाया। पिता के कहने के मुताबिक एक दिन zaheeda स्टूडियो पहुंच गई। वहां उनकी मुलाकात उस वक्त के नामी सिनेमेटोग्राफर फली मिस्त्री से हुई। फली मिस्त्री को उस वक्त zaheeda की तस्वीरें बहुत पसंद आई। zaheeda उस दौरान महज पंद्रह सोलह साल की थी। अगले दिन सुबह उन्होंने zaheeda के पिता से फिल्म साजन की गलियां में zaheeda को हीरोइन का रोल मिलने की बात बताई। अख्तर हुसैन ने भी फौरन हाँ कर दिया, लेकिन बजट की कमी की वजह से ये फिल्म कभी नहीं बन पाई। उसके बाद कई दिन गुजर गए और zaheeda को कोई नया ऑफर भी नहीं मिला। एक दिन zaheeda रात और दिन नाम की फिल्म की शूटिंग देखने के लिए गई। उस फिल्म में zaheeda की बुआ नरगिस काम कर रही थी और फिल्म में zaheeda के पिता अख्तर हुसैन ही पैसा लगा रहे थे। जिस स्टूडियो में इस फिल्म की शूटिंग चल रही थी, उसमें ही दूसरे फ्लोर पर dev आनंद अपनी फिल्म तीन देवियां की शूटिंग कर रहे थे। शूटिंग से ब्रेक लेकर dev आनंद नरगिस से मिलने आए। उस वक्त zaheeda भी नरगिस के पास ही थी और उसी वक्त dev आनंद ने zaheeda को पहली दफा देखा था। dev आनंद को जब पता लगा कि zaheeda नरगिस की भतीजी हैं, तो उन्होंने zaheeda को फिल्म में काम करने का ऑफर दिया और zaheeda ने हाँ कर दिया। zaheeda का जवाब सुनकर dev आनंद काफी खुश हुए और कुछ दिनों बाद देव साहब खुद पहुंच गए। zaheeda के घर उन्होंने zaheeda को अपनी film Prem Pujari second lead actors का रोल ऑफर किया। प्रेम पुजारी से ही देव साहब बतौर डायरेक्टर अपनी एक नई पारी फिल्म इंडस्ट्री में शुरू करने जा रहे थे। zaheeda ने जब अपना रोल सुना तो वह रोल उनको काफी पसंद आया और उन्होंने प्रेम पुजारी में काम करने के लिए हामी भर दी। फिल्म की शूटिंग शुरू हुई और दुनिया के कई देशों में इस फिल्म के लिए zaheeda को देव साहब और फिल्म यूनिट के साथ ट्रैवल करना पड़ा। इसी बीच डायरेक्टर एल बी लक्ष्मण भी zaheeda के पास अनोखी रात फिल्म का ऑफर लेकर आए। इस फिल्म में संजीव कुमार और परीक्षित साहनी थे और फिल्म के डायरेक्टर थे असित सेन। zaheeda ने अनोखी रात साइन कर ली। प्रेम पुजारी की शूटिंग रुकी हुई थी, इसलिए zaheeda ने अनोखी रात की शूटिंग शुरू कर दी। शूटिंग कंप्लीट हुई और साल 1968 में अनोखी रात फिल्म रिलीज भी हो गई थी, जबकि zaheeda की साइन की हुई पहली फिल्म प्रेम पुजारी दो साल बाद 1970 में रिलीज हुई।
अनोखी रात तो बॉक्स ऑफिस पर एवरेज ही रही, लेकिन प्रेम पुजारी की काफी चर्चा हुई। zaheeda के किरदार उनके काम को काफी पसंद किया गया। इसी बीच वह देवानंद पर अपना दिल हार बैठी थी। देवानंद के लिए zaheeda का प्यार इस कदर बढ़ गया था कि उन्होंने कई फिल्मों को ठुकरा दिया था। आखिर zaheeda ने इन फिल्मों को ठुकराने का फैसला क्यों लिया था, तो आइए आपको बताते हैं। कहा जाता है कि फिल्म हरे रामा हरे कृष्णा का ऑफर भी zaheeda ने ठुकरा दिया था। इस फिल्म में उन्हें देवानंद की बहन का रोल दिया गया था, लेकिन वह फिल्म में उनकी प्रेमिका बनना चाहती थी। ऐसा नहीं हो पाया तो उन्होंने फिल्म में काम करने से मना कर दिया। लेकिन इसके पीछे की असली वजह जब सामने आई तो पता लगा कि देवानंद ने उन्हें अपनी बहन जेनिस का रोल ऑफर किया था। zaheeda तो यह रोल निभाने के लिए लगभग तैयार थी, लेकिन उनके बहनोई अमरजीत, जो कि खुद भी एक डायरेक्टर थे, उन्होंने zaheeda से कहा कि लोग तुम्हें देवानंद की हीरोइन के रूप में देख चुके हैं, उनकी बहन के रूप में लोग तुम्हें स्वीकार नहीं कर पाएंगे और तुम्हारा करियर खत्म हो जाएगा। बहनोई की बात मानते हुए zaheeda ने हरे रामा हरे कृष्णा फिल्म छोड़ दी और फाइनली यह रोल जीनत अमान के पास चला गया। प्रेम पुजारी फिल्म के रिलीज होने के बाद zaheeda नवकेतन फिल्म्स की न्यू सेंसेशन बन गई थी। नवकेतन फिल्म्स की उस जमाने में बढ़िया रेपुटेशन थी। zaheeda को भी नवकेतन फिल्म से जुड़ने के बाद बहुत प्यार और दुलार मिल रहा था। इसलिए जब सुशील मजुमदार zaheeda के पास लाल पत्थर का ऑफर लेकर गए तो zaheeda ने वह ऑफर भी ठुकरा दिया। हालांकि zaheeda ने यह बताया कि उनकी इस फिल्म के एक सीन में राजकुमार अपना कुत्ता उन पर छोड़ने वाले थे, इसलिए उन्होंने इस फिल्म में काम नहीं किया। zaheeda ने बताया कि उन्हें कुत्तों से बहुत डर लगता है और उन्होंने डायरेक्टर से सीन बदलने को भी कहा था, लेकिन जब डायरेक्टर नहीं माने तो zaheeda ने इस फिल्म से भी किनारा कर लिया। फाइनली वह रोल हेमा मालिनी के पास चला गया। उस रोल को निभाने के बाद हेमा मालिनी का करियर ट्रैक पर आ गया था। zaheeda को जितेंद्र की हमजोली भी ऑफर हुई थी, लेकिन उन्होंने उसे भी ठुकरा दिया। इतनी सारी फिल्म ठुकराने की वजह से लोग zaheeda से चिढ़ने भी लगे थे। कुछ लोग तो zaheeda को सबक तक सिखाना चाहते थे और इसके बाद zaheeda को फिल्म के ऑफर मिलने बंद हो गए। बड़ी मुश्किल से उन्हें तीन चोर और प्रभात नाम की दो फिल्में मिली थीं, लेकिन दोनों ही फ्लॉप हो गई और जिसके बाद zaheeda का हौसला टूट गया। उन्होंने अपने प्रेमी और बिजनेसमैन केसरी नंदन सहाय से शादी कर ली और फिल्म इंडस्ट्री को हमेशा हमेशा के लिए छोड़ दिया। शादी के बाद zaheeda शिकवा और नीलिमा नाम की दो फिल्मों में भी नजर आई थी, लेकिन यह उनके करियर का अंत ही साबित हुआ। zaheeda अब मुंबई में अपने परिवार के साथ रहती हैं और अब वह दादी भी बन चुकी हैं और एक सुखी जीवन बिता रही हैं।
साल 2002 में zaheeda ने दूरदर्शन के जरिए एक दफा फिर से एक्टिंग की दुनिया में वापसी की थी। दूरदर्शन के शो आम्रपाली में zaheeda ने सालों बाद एक्टिंग भी की। इसके बाद इन्होंने कभी किसी और टेलीविजन शो में काम नहीं किया। आपको zaheeda hussain की यह कहानी कैसी लगी हमें कमेंट कर जरूर बताएं और आगे भी Bollywood के ऐसे ही इंटरेस्टिंग किस्से सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें।